नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। Nitin Gadkari ने चीन के प्रयोगशाला में covid 19 के बनने की कही बात। भले ही भारत covid 19 के मुद्दे पर चीन को अभी तक सीधे तौर पर कुछ भी नहीं कह पाया हो, लेकिन अब धीरे धीरे भारत का भी सब्र का बांध टूट रहा है। इसी क्रम में केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा चीन के एक प्रयोगशाला में covid 19 को बनाए जाने की बात पर सहमति जताई है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि चीन के वुहान में पैदा हुआ covid 19 प्राकृतिक नहीं है, यह प्रयोगशाला में पैदा किया हुआ है। एक मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि हमें covid 19 के साथ जीने की कला सीखनी होगी। जीने की इस कला को सीखना इसीलिए भी जरूरी है क्योंकि यह प्राकृतिक नहीं है, यह प्रयोगशाला में पैदा किया गया है, जिसे खत्म करने के लिए दुनिया भर की प्रयोगशालाओं में शोध चल रहा है। वहीं दूसरी चीज़ यह भी है कि सभी अपने जांच की प्रणाली को भी जोर करवाया गया है, इसीलिए हमें जल्द कोई अच्छी प्रणाली विकसित करनी होगी जिसके जरिए हम तत्काल covid 19 की पहचान कर सके। यह अप्रत्याशित है क्योंकि इसे प्रयोगशाला में विकसित किया गया है। हालांकि Nitin Gadkari ने यह भी भरोसा दिलाया है कि भारत समेत तमाम देश covid 19 के वैक्सीन को ढूंढने में लगे हुए हैं, हमें जल्द ही इस पर सफलता मिल सकती है। TDS और TCS में 25% की हुई कटौती। प्रधानमंत्री Narendra modi ने मंगलवार को देश के नाम संबोधन में 20 लाख करोड़ रुपए के जिस आर्थिक पैकेज का ऐलान किया था, उसी को लेकर बीते दिन वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने विस्तार से बताया है, जिसके तहत उन्होंने MSME से जुड़े छह, EPS से जुड़े दो, MFI और NBFC से जुड़े दो, डिस्कॉम से जुड़े एक, कॉन्ट्रैक्टर से जुड़े एक, real estate से जुड़े एक और tax से जुड़े तीन अहम फैसले लिए हैं। आयकर रिटर्न को तीस जुलाई और इकतीस अक्टूबर से बढ़ाकर तीस नवंबर तक कर दिया गया है और tax ऑडिट को तीस सितंबर से बढ़ाकर इकतीस अक्टूबर तक कर दिया गया है। इसके साथ ही वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने अपने संबोधन में 31 मार्च 2021 तक TDS और TCS ने 25% की कटौती की है। इसके साथ ही Nirmala Sitharaman ने शहरी विकास मंत्रालय राज्यों को परामर्श जारी करके रियल एस्टेट क्षेत्र को बंद करने में राहत मुहैया करवाई है। सभी सरकारी कॉन्ट्रैक्ट कंपनियों को निर्माण कार्य पूरा करने के लिए छह महीने तक का विस्तार दिया गया है। साथ ही उन्हें आंशिक बैंक गारंटी देने का ऐलान जारी किया गया है। रेलवे ने किया साफ, संक्रमित व्यक्तियों को मिलेंगे टिकट के पैसे। covid 19 के जारी माहौल में एक बार फिर से रेलवे ने सुविधाओं को शुरू कर दिया है। इसके तहत रेलवे ने सभी आम नागरिकों के लिए कुछ जरूरी गाइडलाइन भी जारी की है, जिससे कि आम नागरिकों की यात्रा भी आसानी से हो सके और कोई किसी को प्रभावित भी ना कर सके। इसीलिए रेलवे ने सख्ती से आदेश देते हुए सभी को रेलवे ने यह साफ कर दिया है कि जांच में अगर किसी भी व्यक्ति में covid 19 पॉजिटिव होने या लक्षण या संदिग्ध पाया गया तो उसे रेलवे में सफर करने की अनुमति नहीं मिलेगी, लेकिन उसके पैसे पूरी तरीके से उसे वापस कर दिए जाएंगे। वहीं गृह मंत्रालय की ओर से जारी दिशा निर्देश के मुताबिक सभी यात्रियों को अनिवार्य रूप से स्क्रीनिंग की जानी होगी और केवल उन्हीं लोगों को ही ट्रेन में यात्रा करने की अनुमति होनी चाहिए जिनमें covid 19 के कोई लक्षण नहीं है। WHO ने कहा, हो सकता है covid 19 हमेशा के लिए हमारी जिंदगी का एक हिस्सा बन जाए। covid 19 से वर्तमान समय में पूरी दुनिया अस्त व्यस्त है। covid 19 ने अपनी चपेट में अब तक लाखों लोगों को ले लिया है और कई लाखों लोग की जान भी चली गई है। वहीं सभी देश की अर्थव्यवस्था भी सड़कों पर आ गई है। इन सबके बीच WHO ने अपनी तरफ से सभी देशों को एक बार फिर से आगाह किया है, जिसके तहत विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर माइकल ने कहा है कि HIV संक्रमण की तरह covid 19 दुनिया में हमेशा रहने वाला संक्रमण हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि यह कभी भी दुनिया से वापस ना जाए। एक स्वास्थ्य आपातकाल के कार्यक्रम के दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि covid 19 हमारे समुदाय में सिर्फ एक अन्य स्थिर संक्रमण बन सकता है और हो सकता है कि यह कभी खत्म ना हो, क्योंकि HIV भी अभी तक खत्म नहीं हो पाया है। डॉक्टर रिया ने आगे कहा कि उन्हें लगता है कि covid 19 को लेकर हमें व्यवहारिक होने की जरूरत है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी यह बता सकता है कि covid 19 का असर कब खत्म होगा। यह भी अभी इसे रोकने के लिए लगाए गए प्रतिबंधों को हटाना भी सही नहीं है, क्योंकि मामले अभी भी अधिक आ रहे हैं। ऐसे में प्रतिबंध हटा तो covid 19 बड़े पैमाने पर फैल सकता है और इसीलिए आगे बंद को बढ़ाने की संभावना भी होनी चाहिए। Goa में एक बार फिर से covid 19 ने दी दस्तक। जहां Goa में कुछ समय पहले covid 19 फ्री राज्य घोषित कर दिया गया था, वहीं बीते दिन एक बार फिर से Goa में covid 19 का कहर देखने को मिला है। खबरों की माने तो Goa में एक साथ सात नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद Goa में एक बार फिर से covid 19 का असर देखने को मिल रहा है। Goa के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत की माने तो सात नए मामलों की हाल में पुष्टि की गई है। उन्होंने इसके आगे यह भी बताया कि संक्रमित सभी व्यक्ति मुंबई से यहाँ पर पहुंचे हैं। उनका रैपिड पीसीआर टेस्ट पॉजिटिव आया है। इन लोगों में covid 19 संक्रमण के कोई लक्षण नहीं थे, जबकि उनके संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। उन्हें क्वारंटीन में भेज दिया गया है। वहीं व्यक्तियों के संपर्क में आए लोगों की भी जांच की जा रही है। लॉकडाउन चार से संबंधित पांच दशमलव चार आठ लाख सुझाव मिले दिल्ली सरकार को। covid 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्लीवासियों से उनकी राय मांगी थी ताकि दिल्ली सरकार covid 19 को देखते हुए बंद की अवधि को और आगे बढ़ाने पर सोच विचार कर सके, जिसके बाद व्हाट्सएप, ईमेल और फोन के जरिए लोगों ने सिर्फ उनतीस घंटे में लगभग पांच दशमलव चार आठ लाख सुझाव दिए हैं, जिसके बाद दिल्ली सरकार ने सभी लोगों का धन्यवाद व्यक्त किया है। साथ ही सभी लोगों द्वारा दिए गए सुझाव पर विशेषज्ञों की सलाह लेने को भी कहा है। खबरों की माने तो दिल्ली सरकार द्वारा आम नागरिकों से मांगी गई सलाह में परिवहन, कारोबार, उद्योग और स्कूल कॉलेज आदि को लॉकडाउन चार में चलाने पर नागरिकों के विचार मांगे गए थे। वहीं लोगों द्वारा दिए गए सुझाव के बाद साथ ही विशेषज्ञों की सलाह लेने के बाद पंद्रह मई तक दिल्ली सरकार अपने कार्य योजना तैयार करके केंद्र सरकार को सौंप देगी। प्रधानमंत्री Narendra modi के मास्टर प्लान ने उड़ाए चीन के होश। लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए प्रधानमंत्री Narendra modi ने पहला कदम उठा लिया है। बीते दिन प्रधानमंत्री Narendra modi ने छोटे उद्योग को बढ़ावा देने के लिए बीस लाख करोड़ रुपए के पैकेज का भी ऐलान किया है, जिसके तहत उन्होंने सभी देशवासियों को लोकल के लिए वोकल बनने का मंत्र दिया है, जिससे कि साफ तौर पर अब भारत में स्वदेशी सामानों को बढ़ावा मिलेगा और लोगों को ज्यादा रोजगार मिलेगा। हालांकि प्रधानमंत्री Narendra modi के इस फैसले ने चीन की परेशानी बढ़ा दी है, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra modi ने covid 19 के इस माहौल में चीनी सामान को भारत से पूरी तरीके से गायब करने की पूरी तैयारी कर ली है, जो कि चीन के लिए झटके से कम नहीं होगा। प्रधानमंत्री Narendra modi ने साफ कह दिया है कि लोकल के लिए वोकल होना बेहद ही जरूरी है, यानी कि देसी सामान का न सिर्फ खरीदना होगा बल्कि उसका प्रचार भी करना होगा। सोलह मई को आ सकती है चक्रवाती तूफान। बेमौसम बरसात का सिलसिला भारत में जारी है। एक बार फिर से मौसम विभाग ने अपना पूर्वानुमान जारी करते हुए सोलह मई को चक्रवाती तूफान के आने की संभावना जताई है। मौसम विभाग के माने तो सोलह मई को बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्वी क्षेत्र और उससे सटे दक्षिण अंडमान सागर पर एक निम्न दबाव का क्षेत्र तैयार हुआ है, जिसकी वजह से सोलह मई की शाम तक एक चक्रवाती तूफान आने की संभावना है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि अगले चौबीस घंटे में देश के कई राज्यों में धूल भरी आंधी भी चल सकती है, जिसके लिए मौसम विभाग ने पंद्रह मई को दक्षिण और बंगाल की खाड़ी के आसपास पैंतालीस से पचपन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान लगाया है, जिसके तहत दक्षिण के तमिलनाडु, कर्नाटक, लक्षद्वीप में तेज बारिश होने की संभावना है, जबकि उत्तर भारत के पश्चिमी विभोक्ष की वजह से उत्तराखंड, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, यूपी, हरियाणा और पंजाब में तेज हवाओं के साथ बारिश भी होने की संभावना जताई गई है।
फ्लाइट में अब साढ़े तीन सौ मिलीलीटर सैनिटाइजर को ले जाने की मिली अनुमति। विमानन सुरक्षा विनियामक ने covid 19 के माहौल में कहा है कि हवाई अड्डों पर केंद्रीय इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के कर्मी विमान में सवार होने से पूर्व जांच के दौरान किसी भी यात्री के बोर्डिंग पास पर अब मुहर नहीं लगाई जाएगी और यात्री फ्लाइट में अपने साथ साढ़े तीन सौ मिलीलीटर हैंड सैनिटाइजर को ले जा सकते हैं, जिसके तहत ब्यूरो ऑफ सिविल एविएशन अपने आदेश में कहा है कि हर हवाई अड्डा संचालक को यह सुनिश्चित करना होगा कि पीईएससी क्षेत्र में उपयुक्त ऊंचाई पर पर्याप्त सीसीटीवी कैमरे लगे हो ताकि यात्री और उसके बोर्डिंग पास की पहचान रिकॉर्ड में आ सके। अब तक सीआईएसएफ के तेरह और अधिक ऐसे कर्मी covid 19 से संक्रमित पाए गए हैं जो दिल्ली, मुंबई और अहमदाबाद के हवाई अड्डे पर तैनात थे। इसी को ध्यान में रखते हुए सभी कर्मचारियों को सख्त निर्देश देते हुए यह कहा गया है कि भले ही विमान की सेवा शुरू हो जाए, लेकिन गृह मंत्रालय द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन का पालन करना जरूरी होगा और यही कारण है कि सभी यात्रियों को हैंड सैनिटाइजर ले जाने की छूट दी गई है। पैसे वापस लौटाने को तैयार हुआ विजय माल्या। भारत का जाना माना कारोबारी विजय माल्या पैसे लौटाने के लिए तैयार हो गया है, लेकिन विजय माल्या ने सरकार के सामने कुछ शर्तें रखी हैं, जिसके तहत विजय माल्या ने पहले तो ट्वीट में कहा कि covid 19 के लिए राहत कोष जमा करने के लिए सरकार को बधाई, जितना चाहे उतनी करेंसी प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन मेरे जैसे एक छोटे से कॉन्ट्रीब्यूटर की पेशकश स्वीकार करना चाहिए जो सरकारी बैंकों के लोन का सौ फीसदी वापस करना चाह रहा है। आखिर ऐसे इग्नोर क्यों किया जा रहा है? कृपया मेरे पैसे बिना शर्त के लिए और मेरे खिलाफ जारी सभी मामलों को बंद कर दें। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मशहूर कारोबारी विजय माल्या पर करीब नौ हजार करोड़ रुपए को लेकर फरार होने का मामला दर्ज है। इतना ही नहीं, विजय माल्या को भारत से भागा हुआ भी घोषित किया जा चुका है, जिसके बाद वह दो हज़ार सोलह से ब्रिटेन में ही रह रहा है। केंद्रीय कर्मचारी के लिए जारी हो रहा है work from home trend. Department of personnel and training के लिए केंद्रीय कर्मचारियों के लिए वर्क फ्रॉम होम के लिए एक इंटरनल मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसके तहत यह कहा गया है कि covid 19 के मद्देनजर यह एक अनूठा प्रयोग किया गया है। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर द्वारा संचालित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वाली ऑफिस के जरिए विभिन्न मंत्रालय उन्हें घर से काम करने का सफल प्रयोग है। डीओपीटी ने आगे यह कहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग और कर्मचारियों की सुरक्षा के लिए यह संभव है कि बंद के बाद भी यह प्रक्रिया जारी रखी जाए, लेकिन ऐसे में फाइल्स की गोपनीयता और जानकारी की सुरक्षा हेतु एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर लागू किया जा सकता है। इसके लिए बनाए गए नियमों को केंद्र सरकार के सभी मंत्रालय को भेजा गया है और सभी मंत्रालय को इक्कीस मई तक अपने सुझाव देने के लिए कहा गया है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार वर्क फ्रॉम होम की प्रथा को आने वाले समय में अपनाए जाने की जरूरत है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।